नागिन 3 के आज के खतरना काने वाले एपिसोड में क्या होगा जब नागिन 3 में होगी किसी की एक की बयानक मौत और क्या आज के एपिसोड में क्रिश ही होगा माहिर इसकी असली सच्चाई क्या है और हुकुम की असली सच्चाई क्या है और आज के एपिसोड में हुकुम के बेला के साथ कौनसे connection का खुलासा होगा और आज के खतरना काने वाले एपिसोड में क्या होगा ये सब मैं आपको बताऊंगा इस वीडियो में लेकिन उससे पहले यदि आपने हमारे जयों को सब्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्क्राइब कर ले और बाचों के पहला आइकन को भी दवा दें नागिन तीम में बेला को सबसे पड़ा जटका तब लगता है जब बेला के साथ क्रिश टांस करता है और क्रिश के छुने की एहसास की वज़े से बेला को पता चल जाता है कि क्रिश और कोई नहीं पलकी माहिर है और आज के एपिसोड में करिश मतन्ना यानी रूही माहिर के साथ शादी करने की कोशिश करेगी और बेला रूही के साथ के डुब्लिकेट माहिर को रूही के चंगुल से बचाएगी और जब आज के एपिसोड में रूही माहिर के साथ साथ फेरे लेने की तैयारियां करेगी तब बेला, फिशाखा एंड विक्रांद यहाँ तीनों पूरे लगनमडब में तबाही मचा देंगे और बेला का यहाँ रोतरा रूप देखकर रूही बेहत ही चौंग जाएगी और बेला एंड रूही के बीच काफी पयंग कर लड़ाईयां देखने को मिलेगी और सबसे बड़े रास की बात तो ये है कि पेला का सीधा connection हुकुम के साथ देखने को मिलेगा और हुकुम के असली चेहरे का और असली रूप का खुलासा होगा तब बेला हुकुम का चेहरा देखकर बेहत ही हील जाएगी लेकिन सबसे मज़ेदार वाली बात तो तब होगी जब आपको क्रिश के रूप में माहिर का सबसे बड़ा खुलासा देखने को मिलेगा और जब क्रिश बेला को कहेगा कि मैं ही असली माहिर हूँ तब बेला के खुशी का ठिकाना नहीं रहेगा और खुशी के मारे बिचारी बेला के आँखों में से आसू आ जाएंगे और बेला एंड माहिर फिर से एक बार आपको एक साथ देखने को मिलेंगे और आपके हिसाब से आपको क्या लगता है कि क्रिश ही है माहिर ये हमें कॉमेट में सवरूर बताएं और आप प्लीज इस वीडियो को लाइक करें और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेक्ट वीडियो में टेक केर